तो जैसा कि आप सबको मालूम होनी चाहिए कि 14 अक्टूबर से सेटअप परीक्षा शुरू होने वाली है और इस बार सेटअप एग्जाम के लिए बिहार बोर्ड क्वेश्चन खुद तैयार करेगा। तो ये क्वेश्चन कॉलेज में कब तक पहुंचेगा और इसके लिए बिहार बोर्ड ने क्या सख्त निर्देश जारी किए हैं, आज के इस वीडियो में चलिए हम लोग समझ लेते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि बिहार बोर्ड से जुड़ी हुई हर एक जानकारी आपको सबसे पहले के वीडियो अच्छा लगता हो तो लाइक करना मत भूलिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को शेयर कीजिए। और हाँ, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया हुआ, जाइए वहां से Model Paper- डाउनलोड कीजिए और उससे आप प्रैक्टिस कीजिए। हर एक सब्जेक्ट का आपको 10-10 सेट Model Paper- मिल जाएगा और ये बिहार बोर्ड के द्वारा ही जारी किया गया Model Paper- है। हालांकि ये 2017 का है, लेकिन इससे बोर्ड एग्जाम में हर साल जो है 50 से 60% तक क्वेश्चन पूछ दिए जाते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो जैसा कि अभी आपने मोबाइल स्क्रीन पे आप देख पा रहे होंगे, प्रश्न पत्र लीक हुआ तो स्कूल जिम्मेदार। अब यहाँ पे चलिए पूरी खबर क्या है उसको भी हम लोग थोड़ा जान लेते हैं और कब तक ये जो है सो, क्वेश्चन स्कूल तक पहुंचेगा उसको भी हम लोग जान लेते हैं। बिहार बोर्ड द्वारा इंटरमीडिएट 2021 के सेटअप परीक्षा का प्रश्न पत्र सभी जिला शिक्षा कार्यालय में भेजा जाएगा। तो ये देखिए, ये जो प्रश्न पत्र है वो कहाँ पहले भेजा जाएगा? शिक्षा, जिला शिक्षा कार्यालय में भेजा जाएगा। जिला शिक्षा कार्यालय द्वारा सभी स्कूलों में प्रश्न पत्र भेजा जाएगा और उसके बाद वहां से जो है स्कूल या कॉलेज में ये जो है सो क्वेश्चन पेपर भेजा जाएगा। और ये कब तक भेजा जाएगा, आप जैसा कि यहाँ पे अभी देख पा रहे होंगे, ये जो प्रश्न पत्र भेजा जाएगा 9 अक्टूबर से 11 अक्टूबर तक प्रश्न पत्र प्राप्त कराया जाएगा। यानी कि 9 अक्टूबर से लेकर के 11 अक्टूबर के बीच में जो है कॉलेज के पास ये शिक्षा पदाधिकारी के पास जो सो भेजा जाएगा। कि नहीं, जितने भी आपको सामग्री एग्जाम से रिलेटेड हो सभी चीज़ें 9 से लेकर के 11 अक्टूबर तक ये शिक्षा पद ये शिक्षा ऑफिस में जो है सो पहुंच जाएगा और उसके बाद वहां से 11 तारीख के बाद से जो है वो कॉलेज को जो है सो भेजा जाएगा। चलिए आगे क्या कहते हैं उसको भी थोड़ा जान लेते हैं। बोर्ड की मानो तो अगर प्रश्न पत्र लीक होता है तो इसकी जिम्मेदारी, इसकी पूरी जिम्मेदारी स्कूल प्रशासन की होगी। अब यहाँ से ये भी कहा जा रहा है कि अगर, अगर प्रश्न पत्र जो क्वेश्चन पेपर अगर वो लीक होता है, वो किसी भी तरह से अगर कहीं लीक होता है और उसकी खबर बिहार बोर्ड तक पहुंचती है तो इसकी पूरी जिम्मेवारी स्कूल प्रशासन पर होगी। इसके लिए स्कूल की जवाबदेही बनेगी और इसके लिए स्कूल को जो है सो जवाब देना होगा। यानी कि जिस तरह से बोर्ड एग्जाम लिया जाता और पहले जो है सो शिक्षा कार्यालय में क्वेश्चन पेपर पहुंचता है, फिर एग्जाम के दिन या एग्जाम से एक दिन पहले आ, स्कूल या कॉलेज में क्वेश्चन पेपर पहुंचता है और अगर वहां से क्वेश्चन लीक होता है तो वहां से कॉलेज को जवाबदेही देना पड़ता है, कॉलेज को जवाब देना होता है कि आखिरकार लीक कैसे हुआ। और ऐसे में उस कॉलेज पे ये खतरा मंडराता रहता है कि कहीं उसको सस्पेंड ना किया जाए, लेकिन उससे जो है सो जो मान्यता है वो मान्यता न छीन लिया जाए। और वही चीज़ें इस सेटअप परीक्षा में जो सो दी जा रही है, यानी कि हूबहू जो है सो फाइनल एग्जाम की तरह लिया जा रहा है। कहीं मुझे तो ये भी शक लग रहा है कि कहीं Bihar Board ये घोषणा ना कर दे कि जो सेटअप परीक्षा है उस सेटअप परीक्षा का टेन परसेंट मार्क्स जो है वो फाइनल एग्जाम में बोर्ड ईयर में जुड़ जाएगा। जैसे सीबीएसई बोर्ड है तो सीबीएसई बोर्ड में कई सारे आ, ये प्रोजेक्ट होते हैं और उस प्रोजेक्ट का मार्क्स भी जो फाइनल एग्जाम में जुड़ता है। तो कहीं ऐसा ना हो कि Bihar Board अब ये घोषणा कर दे कि जो सेटअप परीक्षा मैं ले रहा हूँ इस सेटअप परीक्षा का दस परसेंट मार्क्स जो है वो फाइनल ईयर में जुड़ जाए। पता नहीं ये क्या है, नहीं है, कुछ समझ में नहीं आ रहा, बच्चे कुछ पढ़े नहीं है, क्या एग्जाम देगा। ये ठीक है, सेटअप परीक्षा ले रहे हैं, बहुत अच्छी बात होती है कि स्टूडेंट का जो है सो स्टूडेंट को पता चल जाता है कि भाई उसकी प्रैक्टिस किस तरह से हो हुई है, वो किस तरह से पढ़ाई किया है, बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन किस तरह से पूछा जाएगा। लेकिन इस साल तो हद हो गई, इस साल तो बच्चे कुछ पढ़े ही नहीं है। लेकिन अब कोचिंग वगैरह खुलना शुरू हुआ तो अब बच्चे कहीं अच्छे से फोकस कर पाएंगे। अभी तक तो कुछ पढ़ा ही नहीं तो लिखेगा क्या जो एग्जाम में। बोर्ड अध्यक्ष आनंद किशोर की मानो तो छात्र हित में एक ही प्रश्न पत्र पैटर्न पर इंटर की सेटअप परीक्षा होगी। इससे छात्रों को इंटर वार्षिक परीक्षा के पहले पैटर्न का पता तो सेटअप परीक्षा से ही चल जाएगा, यानी कि सेटअप परीक्षा से ही फाइनल एग्जाम का जो सो पता चल जाएगा कि बोर्ड एग्जाम में कैसा क्वेश्चन जो है सो पूछा जाएगा। तो ये था आपको जैसे कि इंपॉर्टेंट नोटिस। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। और हाँ, आपके लिए मैं इंग्लिश हंड्रेड मार्क्स और हिंदी हंड्रेड मार्क्स का स्टडी मटेरियल तैयार कर दिया हूं, जो आपको पीडीएफ के रूप में मिलने वाला है। और अगर आप इस नोट्स से तैयारी करते हैं तो बोर्ड एग्जाम में आप अच्छा खासा नंबर लेकर के आ सकते हैं। और इस नोट्स को पढ़ने के बाद आपको किसी भी तरह के गेस पेपर या नोट्स को पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आप इसे खरीदना चाहते हैं तो इसके लिए आपको एक सौ अस्सी रुपया पे करना होगा। इंग्लिश का चार सौ रुपया और हिंदी का अस्सी रुपया। आप हमें eight zero eight three two one six four zero nine पे पेटीएम या फ़ोन पे या गूगल पे से पेमेंट कर सकते हैं और उस पेमेंट का फ़ोटो लेकर के व्हाट्सएप पे भेज दीजिए। व्हाट्सएप पे आपको पीडीएफ मिल जाएगा। यही है व्हाट्सएप नंबर अस्सी तिरासी इक्कीस चौंसठ जीरो नौ। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और हमारे चैनल पर अगर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।